Welcome to the complete medical solution. आज का हमारा टॉपिक है पेलेग्रा। देखो मॉर्निंग की हमारी जो दो क्लास थी, उसके बाद जो हमारी थर्ड क्लास हो रही है आफ्टर लंच, तो उसमें हमारा टॉपिक है पेलेग्रा। क्या होता है पेलेग्रा, क्या इसके साइन सिम्टम्स होते हैं, क्या डिजीज होती है, तो उसके बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे पेलेग्रा। ठीक है, पेलेग्रा क्या होता है? पेलेग्रा होता है ये विटामिन बी थ्री डिफिशियंसी की वजह से हो जाता है। और इसमें क्या होता है कि जो भी हमारी स्किन होती है, त्वचा होती है, वो क्या होती है, फटने लगती है। ठीक है, जो त्वचा वगैरह होती है वो फटने लगती है। सेल्यूलर डिफिशियंसी ऑफ नियासिन, किसकी डिफिशियंसी, किसकी कमी से हो रहा है ये? नियासिन की कमी से। नियासिन किसका नाम है? विटामिन बी थ्री का। ठीक है, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि जैसे नियासिन का आगे, जैसे आ गया यहाँ पे सेल्यूलर डिफिशियंसी ऑफ नियासिन, तो अब जैसे नियासिन बोल दिया तो कंफ्यूजन हो जाता है। तो वहां पे क्या है, ये विटामिन बी थ्री जो होती है उसी का नेम होता है क्या, नियासिन। ठीक है, resulting from an inadequate dietary supply of niacin. देखो यहाँ ऑब्लिक में दे दिया vitamin B three, vitamin P P और क्या है, निकोटिनिक एसिड एंड ट्रिप्टोफैन और हाइलैक्यूरन इन टर्मिट पेलेग्रा। ठीक है, ये देखो ट्रिप्टोफैन है, इसमें 90% क्या है, प्रोटीन सिंथेसिस है, 9% नियासिन है और 1% क्या है, फाइव एच टी बी इसमें आता है, बी सिक्स आता है और सीरोटोनिन आता है। ये हमारा डेफिनेशन हो गया पेलेग्रा। अब देखो पेलेग्रा क्या है, नियासिन डेफिशिएंसी। नियासिन डेफिशिएंसी मतलब क्या है आपका, वही विटामिन बी थ्री की कमी होगी। Characterised by the four D S. अब इसमें देखो characterise by the four D S दे, तो इसमें डी एस क्या होता है हमारा, डी एस हमारा क्या होता है, डर्मेटाइटिस होता है, डायरिया होता है और डेमेंटिया होती है और क्या होती है, डेथ। ये हमारे हो जाते हैं फोर करेक्टराइज हो जाते हैं। Preventing by the eating red meat और क्या होता है, enriched and whole grain cereals, pellagra. ठीक है, पेलेग्रा। अब इसकी बात करते हैं epidemiology. Recognise an nutritional disease in 1913, ठीक है, कब, 1913, when over 30,000 cases with a mortality rate of 40% already occurring in South Carolina alone. अकेले साउथ कोरिया में कितने 40% केसेस ओनली एक ही कंट्री में मिले थे, किसमें, साउथ कोरिया।
ठीक है, तो आपको कितना 40% ऑलरेडी किसमें, only in South Carolina. Next हम बात करते हैं socio economic priors prevented earlier Spanish from accepting the poverty reality of क्या है option with infection disease in medical community also ignored a classical proof that pellagra is not contagious. Aetiology, next हम बात करते हैं एटियोलॉजी। एटियोलॉजी में हमारा क्या रहता है, प्राइमरी डाइटरी, ठीक है, कौन इसमें क्या आता है, मेज डाइट मतलब बाउंड नियासिन, जावर क्या होता है, high leucine content, uncommon in Mexicans की क्या होती है, निक्स्टमेलाइजेशन। और जीआई डिजीज में हमारा क्या रहता है, जिजनोलाइटिस, और क्या रहता है, प्रोलॉन्ग्ड डायरिया, मतलब लंबे समय तक डायरिया वगैरह हो सकता है। और क्या है, मेलऑप्शन सिंड्रोम, कार्किनोइड सिंड्रोम, ठीक है, ये एटियोलॉजी हो गया। नेक्स्ट हम बात करते हैं हैंडटप डिजीज की। हैंडटप डिजीज में हमारा क्या है, brush border system defect, defective transport, ठीक है, क्या हो गया, एब्जॉर्प्शन ऑफ एस। क्रोनिक एल्कोहलिज्म में हमारा एनोक्सिया होता है, ठीक है, एनोक्सिया होता है, और क्या रहता है, फूड फैडिज्म है, फूड एलर्जी वगैरह। जो देखो फूड से भी एलर्जी वगैरह हो जाती है बहुत सारी, मतलब आपको कोई भी ऐसी फूड वगैरह है जो आपको नहीं बॉडी की इम्यूनिटी को सूट कर रहा था, तो क्या होता है उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी होने लगती है। और एलर्जिक एंटीबॉडी जैसे कहीं भी क्वेश्चन आता है, एलर्जिक एंटीबॉडी कौन सी होती है, तो आईजीई, इम्यूनोग्लोबुलिन ई एंटीबॉडी होती है जो आईजीई, वो कौन सी होती है हमारी एलर्जिक एंटीबॉडी होती है, ठीक है, IgE. Clinical features, clinical features में हमारा four D S, four D S जो अभी बताया था हमने आपको, डर्मेटाइटिस होता है, डायरिया होता है और डेमेंटिया होता है, और क्या होता है, डेथ। डेथ क्या होता है, ड्यू टू मोड्स। ये हो गए क्लिनिकल फीचर ऑफ पेलेग्रा। अब इसके sign, pellagra sign and symptoms, इसमें क्या होता है, इसमें देखो थ्री डी एस होता है, डायरिया, डर्मेटाइटिस एंड डेमेंटिया। इसमें क्या होता है, डेथ नहीं होगी, ठीक है। Reddish skin rash on the face, जो फेस की हमारी स्किन होती है रेडिश हो जाएगी, ठीक है, लाल हो जाएगी एकदम, रेशेस मतलब काफी ज्यादा रेडिश होगी, ये कंडीशन हो जाएगी, ठीक है। Hands and feet which becomes rough and dark when expose to sunlight. इसमें क्या होता है, मतलब सनलाइट की रिएक्शन से बहुत ज्यादा मतलब एकदम अलग तरीके का रिएक्शन होगा, ज्यादा स्किन जो होती है हमारी फटने लगती है, ठीक है। Acute red swelling with itching, cracking, burning and exude, मतलब क्या होता है इसमें देखो ईचिंग जो मतलब ईचिंग वगैरह होगी, और क्या होती है जो हमारी स्किन होती है वो एकदम फटने लगती है, ठीक है, क्या होगी, क्रैक होने लगती है, बर्निंग एकदम जलने सी लगती है। Chronic dry rough thickened and scaly with brown pigmentation, ठीक है। डेमेंटिया क्या होता है, Tremors, irritability, anxiety, confusion and depression वगैरह, ये सब इसके क्या हो गए sign and symptoms. Next one is the rash of pellagra. Rash of pellagra में हमारा क्या रहता है, बायलेटरल एंड सिमेट्रिकल, ठीक है। Usually start in sun exposed area, मतलब क्या होता है जो सूर्य की किरणें होती हैं, ठीक है, सन रेज वगैरह होती है, इसमें ये एक्सपोज होने लगता है। Then classically dorsa of hands, face, neck and chest, curls क्या होता है, नेकली, broad band and call line, can have intense periods, start as well demarcated erythematous patches, ठीक है। सेकंड स्टेज हमारा क्या होता है, ड्राई है, स्केली है और हाइपरक्रोनिक है। ये हो गया द rash of pellagra. अब देखो पेलेग्रा रेसिस इस तरीके की आपकी स्किन होने लगती है। स्किन देखो क्रैक हो रही है एकदम जल्द, ये लग रहा है कि जल सी रही हो, फट रही हो, ठीक है, क्रैक हो रही है, रेसिस वगैरह। तो ये क्या है, ये साइन है किसके, पेलेग्रा जो डिजीज है उसके साइन वगैरह हैं ये। इस तरीके से हमारी स्किन होने लगती है। इमेज ऑफ द डे देखो, Cajal knuckles and seen in pellagra, इस तरीके को ये क्या होती है कि मतलब कंडीशन और ज़्यादा क्रिटिकल होने लगती है। तो इसमें क्या होती है, जो हमारी स्किन होती है तो और ज़्यादा क्रैक होने लगती है, एकदम रेडिश, अब ये देखो ब्लैक टाइप की होने लगी है। और ये क्या होता है, मतलब सनलाइट के रिएक्शन में आने से इसमें और ज़्यादा डेंजरस होने लगती है, और ज़्यादा इसकी जो वो होती है स्किन होती है वो फटने लगती है, क्रैक होने लगती है, ठीक है। Next one is blood and urine test can confirm the diagnosis of pellagra. अब देखो पेलेग्रा की जो हमारी डिजीज है उसको आइडेंटिफाई करने के लिए हम क्या करेंगे, यूरिन टेस्ट होता है, ठीक है, यूरिन टेस्ट कर सकते हैं हम, और क्या होता है ब्लड टेस्ट वगैरह, इसके थ्रू हम क्या, ये डायग्नोसिस हो गई, blood test and urine test, identification of pellagra. अब फर्दर इन्वेस्टिगेशन, फर्दर इन्वेस्टिगेशन की बात करते हैं तो इसमें हमारा क्या रहता है, इसमें हमारा रहता है oral cephalexin and tapering prednisolone infective, history of poor nutritional intake, Duco sodium tablet, for laxative effect, intermittent diarrhoea, patient underweight 70 KG, ठीक है। और क्या है स्केली, हाँ scaly hyperpigmented collect on clot respiratory case neckage. ये देखो ये आपकी, ये इसके साइन है जो हमारे इन्वेस्टिगेशन वगैरह है उसमें, मतलब देखो आप ब्लड टेस्ट करा सकते हैं, यूरिन टेस्ट करा सकते हैं, और ये इसके क्या हो गया, ये रेसिस वगैरह स्किन होने लगती है ऐसी, ठीक है, क्रैक होने लगती है। फिर जितनी ज़्यादा मतलब इसका टाइम बढ़ेगा, पीरियड बढ़ेगा, तो ये उसी तरीके की एक आकार लेती जाती है और, और ज़्यादा क्रैक होती जाएगी, ब्लैक टाइप की होती जाएगी, ठीक है। स्टार्टिंग में क्या होता है, ये रेडिश होती है। ट्रीटमेंट डाइटरी, ट्रीटमेंट में हमारा क्या होता है, tryptophan rich foods wise liver, eggs, legumes, nuts, ठीक है, आरडीए नियासिन। देखो मेनली ये क्या हो रहा है कि नियासिन की कमी से हो रहा है, डिफिशियंसी ऑफ नियासिन। और इसकी कमी से यही नहीं मतलब आपके जॉइंट्स पेन वगैरह है, ये सब कंडीशन भी, अर्थराइटिस वगैरह वो कंडीशन भी होने लगती है, ठीक है। और इसी की कमी से क्या हो गया, पेलेग्रा हो रहा है, niacin vitamin B three niacin, ठीक है। मेल्स क्या है, नाइनटीन टू फिफ्टी नियासिन, जो मतलब आपको विटामिन बी थ्री लेना पड़ेगा। मेल्स मतलब एक मेल्स की एज है एवरेज नाइनटीन टू फिफ्टी ईयर्स में कितना, nineteen M G per day, उन्नीस मिलीग्राम पर डे चाहिए आपको, ठीक है। और से और फिफ्टी ईयर्स में क्या है, फिफ्टीन एम जी, पंद्रह मिलीग्राम पर डे। फीमेल्स में, फीमेल अगर उन्नीस से पचास ईयर्स के बीच में फीमेल है, nineteen to fifty years about, तो फिफ्टीन एम जी पर डे चाहिए फीमेल्स को। और जो फिफ्टी क्रॉस कर रहे हैं उसे thirteen M G per day, तेरह मिलीग्राम पर डे। अगर प्रेग्नेंट लेडीज है, प्रेग्नेंट लेडीज है तो उसे कितने चाहिए, एटीन एम जी पर डे। और जो नर्सिंग वगैरह स्टाफ, जो हमारा पैरामेडिकल स्टाफ वगैरह जो रहता है, उसे सेवनटीन एम जी पर डे, क्योंकि उन्हें और भी दिक्कतें होने लगेंगी। नेक्स्ट टाइम आज मैच क्योर्ड कौन होता है, ठीक है, एवोडेंस ऑफ जोअर, ये होगा ट्रीटमेंट। जो भी ट्रीटमेंट होता है वो अंडर मेडिकल सुप्रिटेंडेंट, जो भी चिकित्सा वगैरह होते हैं उनके अंडर में चलता है, ठीक है। ट्रीटमेंट मेडिकल में हमारा क्या है, निकोटिनामाइड। निकोटिनामाइड जो है हमारा fifty M G per day, three to four week, तीन से चार हफ्ते हमारा चलेगा nicotinamide. Neurological reversible with twenty four to forty eight hours, cutaneous resolution with four weeks. Niacin हमारा क्या है, fifteen to hundred M G, ठीक है, तीन से चार वीक चलेगा। Treating underlying causes in secondary pellagra. देखो इसकी कंडीशन जैसे क्रिटिकल होती जाएगी प्राइमरी सेकेंडरी मतलब, तो उतना ही ज़्यादा डेंजरस होता जाएगा ये। तो बेहतर है कि मतलब आपको जैसे रेसेस वगैरह हो रही तो आपका इसका इन्वेस्टिगेशन है जो भी वो कराएं और उसके बेसिस पे आप ट्रीटमेंट वगैरह लें जो भी होता है पेलेग्रा से। ये देखो इसमें क्या होता है, स्किन क्रैक होने लगती है और इससे फिर अगर स्किन क्रैक हो रही है तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, एलर्जिक वगैरह, ठीक है। और एलर्जिक एंटीबॉडी हमने आपको बताया था आईजीई होता है, ठीक है। कहीं भी कोई और रिलेटेड कंफ्यूजन रहता है रिलेटेड टू दिस टॉपिक तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। Thank you. Any question please ask on comment section, I give you reply. Thank you. Please like, share and subscribe. Thank you.